फिरोजबाद में हिंदू जागरन मंच ने जिलादिकारी के नाम दिया ग्यापन मजज़ित पर लगे लाउट्पीक से जताए नाराजगी सरकार और कोर के आदेश के हवाले से लाउट्पीक को हटाने की रखी मांग साथ ही मांग पूरा ना होने पर सरकोपर हनुमान चालिसा पढ़ने की दिधंकी बाईजब क्या नामे आपका आज आपने ग्यापन दिया है किस मामने ग्यापन दिया है सरकार का भी इस पर दिसा निदेश्था को कोई भी तेज आवाज में लाउट्पीकर नहीं बजने चीए जिस तरह से लाउट्पीकर बजते हैं उससे धनी प्रदूसर होता है विद्यार्तियों को पढ़ाही में भी परिसानी का सामना करना पड़ता है और सबसे महत्मूर बाती है कि जो लाउटर स्पीकर जो अजान की आवाज आती है 24 गंटे बजते रहते हैं सुबह दोपैर साम तो जब हिंदू समाज जो हिंदू संस्कृति को मानने वाले हैं उनके कानों में आवाज पहुँचती है ये जो सब्द बोलते हैं लाइन पंक्ती बोलते हैं ला इला इलला इस पंक्ती का अगर साब्दिक अर्थ देखेंगे तो इस पंक्ती का साब्दिक अर्थ है कि बिस्व में कोई भला के इलावा कोई भी दूसरा भगवान नहीं है अगर इस तरह की बासा इस तरह की लाइन अगर हमारे दिमाग में पहुँचती है तो हमारी भावना उससे आहत होती है तो इसलिए ग्यापन के माध्यम से जिलादिकारी मौदे की अनपस्तिती में SDM साब ने जो ग्यापन लिया हुआ है उसमें हमने मांग रखी हुई है सासन फ्रोजाबाद के आखे मूद करके लाउड़ स्पीकर पर काम कर रहा है अपना कि कहीं से भी किसी भी मस्जिश से लाउड़ स्पीकर नहीं उतारे जा रहे है अगर एक अपते के अंदर में लाउड़ स्पीकर तत्काल प्रवाव से फ्रोजाबाद जनपद में प्रत्य एक मस्जिस से नहीं उतारे गए तो हिंदू जागण मंच वह हिंदू बादी कारकरता रोड़ पर सड़क पर खुले में लाड़ो स्पीकर के साथ में हनमान और जो भी ब्यवदान आएगा जो भी परिशानी आएगे उसकी जिम्मेदारी फ्रोजाबाद सासन पर सासन की होगी